Hello दोस्तों, मेरा नाम है प्रमोद और आप देख रहे हो cad workshop चैनल। इस Revit के ट्यूटोरियल वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगर आपको कोई भी rain shade यानी कि छज्जा आपको बनाना होगा Revit सॉफ्टवेयर में तो आप उसको किस तरह से बना सकते हो। लास्ट वीडियो में मैंने आपको रूफ के बारे में बताया था कि आप Revit में रूफ किस तरह से बनाओगे। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो उसको ज़रूर से ज़रूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सब्सक्राइब करें cad workshop चैनल को और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि आप हमारी कोई भी वीडियो मिस ना करें। And also don't forget to follow us on Instagram and Facebook. So यहाँ पे मैंने Revit ओपन कर लिया है। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे पहले सबसे पहले मैं यहाँ पे एक वॉल क्रिएट कर लेता हूँ कुछ इस तरह से। इस वॉल को मैंने सेलेक्ट किया और इसकी हाइट मैंने यहाँ पे कर दी अप टू लेवल टू, यानी कि आपकी अप टू लेवल टू कितना आपका टेन फीट का है। फिर यहाँ पे मैंने विंडो लिया और विंडो लेने के बाद लोड फैमिली पे जाके यहाँ पे दूसरी विंडो हम यहाँ पे लोड कर लेते हैं। सपोज मैंने यहाँ पे विंडो ही गए और यहाँ पे एक तरीके से मैंने ये वाली विंडो यहाँ पे प्लेस कर दी कुछ इस तरह से। और फिर लोड फैमिली पे जाते हैं, फिर से विंडोज़ पे जाते हैं और अब यहाँ पे हम कुछ मान लीजिए सर्कुलर राउंड वाली विंडो ले लेते हैं, इसको यहाँ पे हम प्लेस कर देते हैं। और एक और विंडो ले लेते हैं विंडो पे जाके और कुछ आर्च इस तरह से, और इसको भी हम यहाँ पे ऐसे प्लेस कर देते हैं। ठीक, अभी हम थ्री डी व्यू देखेंगे तो आपको यहाँ पे देखो तीनों विंडो इस तरह से प्लेस होके आ गए। इसको मैंने रियलिस्टिक में लगा दिया। अब यहाँ पे मुझे क्या करना है, इसमें rain shade क्रिएट करना है। तो कैसे कैसे आप क्रिएट करोगे, देखो इसको पहले मैं सेलेक्ट करके इसकी सिल हाइट बढ़ा देता हूँ, तीन फीट कर देता हूँ ना। सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है कि जो भी जिस व्यू में यहाँ पे आपकी विंडो बनी है उस व्यू को मुझे यहाँ पे एक्टिवेट करना पड़ेगा, यानी कि टॉप व्यू में है तो टॉप, तो मेनली जो ये रहेगा या तो फ्रंट पे रहेगा या तो लेफ्ट में रहेगा, राइट में रहेगा या बैक में रहेगा। तो मुझे इसमें किस में काम करना है, फ्रंट पे काम करना है। तो हम फ्रंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखो आपका फ्रंट व्यू इस तरह से एक्टिवेट हो जाएगा। मेक श्योर पहले आप थ्री डी पे जाओगे, थ्री डी बाद तभी आपका व्यू क्यूब ऑन होगा। फ्रंट पे मैंने क्लिक किया, ये आपका इस तरह से व्यू आ गया। मैंने यहाँ पे जूम किया। अब रूफ पे जाएंगे और यहाँ पे ऑप्शन आता है roof by extrusion. Roof by extrusion पे मैंने क्लिक किया। फिर यहाँ पे आता है pick up plane. Pick up plane पे मैंने ओके किया। अब देखो जैसे मैं कर्सर अपने वॉल पे ला रहा हूँ, इसके वॉल के चारों तरफ ब्लू कलर से हाईलाइट हो गया। आपके में अगर ये नहीं होता है तो यहाँ पे नीचे ऑप्शन आता है सेलेक्ट एलिमेंट बाय फेस। अगर ये ऑफ रहेगा तब आपका ये फेस यहाँ पे देखो सेलेक्ट नहीं होगा, जब आप एच पे जाओगे तब ये सेलेक्ट होगा। तो आपके कन्वीनियंस के लिए सेलेक्ट बाय फेस को यहाँ पे ऑन कर दीजिए। जैसे फेस पे आप क्लिक करोगे यहाँ पे आपका फेस सेलेक्ट हो जाएगा। जैसे हमने क्लिक किया, कौन सा लेवल है, लेवल वन है और ओके। ठीक है, अब आपको यहाँ पे क्या करना है, एक सिंपल सा स्केच क्रिएट करना है और जो आपका छज्जा रहेगा उसकी थिकनेस कितनी रहेगी। तो मैंने कहा यहाँ पे मेरी जो थिकनेस है वो टू इंचेस की रहेगी, ज़्यादा नहीं। मैंने कहा टू इंचेस और ओके। स्ट्रक्चर पे जाके और इसको मैं वन फीट की जगह कर देता हूँ टू इंच। ओके किया एंड ओके, तो दो इंच का यहाँ पे मेरा छज्जा आ गया। अब यहाँ पे मैंने लाइन लिया और यहाँ से यहाँ तक मैंने कुछ इस तरह से एक लाइन क्रिएट कर दी, समथिंग लाइक this. फिर इसी तरह इधर कर देते हैं इसके बराबर और एक फिट इधर। ये आपका स्केच क्रिएट हो गया। स्केच अगर आपको प्रॉपर नहीं दिख रहा है तो कंसिस्टेंट कलर लगा लीजिए, तो देखिए आपको यहाँ पे स्केच दिखने लगेगा। अब जैसे यहाँ पे आप फिनिश करोगे तो देखोगे यहाँ पे इस तरह से आपका ये छज्जा बाहर निकल के आ जाएगा। अब इसमें क्या करना है, आपको कितना बाहर निकालना है, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन आता है एक्सट्रूजन स्टार्ट, मतलब आपका स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, एक्सट्रूजन एंड यानी कि कितना बाहर निकला है फाइव फीट, तो इसको मुझे कितना निकालना है, हमने कहा दो फीट, तो यहाँ पे आप दो फीट इस तरह से इसको यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। तो ये तो सिंपल इस तरह से। अब आते हैं इस पे, फ्रंट व्यू अगेन लगाया, रूफ पे गए, roof by extrusion, pick up plane, face को सेलेक्ट किया, लेवल वन पे बनाना है, ओके। अब एक चीज़ यहाँ पे आपको ध्यान देनी है कि जो भी आप यहाँ पे बनाओगे ये क्लोज्ड स्केच नहीं होना चाहिए। अगर ये क्लोज स्केच होगा तो यहाँ पे एरर आपका डिस्प्ले करा देगा। अगर आपको क्लोज बनाना है तो यहाँ पे हम एक्सट्रूजन का काम लेंगे, जिसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। तो इसको मैं स्केच को क्विट कर देता हूँ, फिर से देखते हैं इसको। रूफ पे गए, roof by extrusion again, okay, face select किया, लेवल सेलेक्ट किया, यहाँ पे लेवल वन, ओके, और यहाँ पे मैंने आर्क लिया। अब यहाँ से फर्स्ट पॉइंट दिया, सेकंड पॉइंट यहाँ दिया और थर्ड पॉइंट यहाँ पे, एंड फिनिश। तो यहाँ पे देखो कुछ इस तरह से आपका यहाँ पे rain shade तैयार है। बाकी इसको सेलेक्ट करके एरो की से भी आप इसको आगे पीछे कर सकते हो। फिर आपके ऊपर है कि यहाँ पे आपको किस तरह से डिज़ाइन बनानी है। फॉर एग्जांपल मुझे यहाँ पे मैंने आया नीचे, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। रूफ पे गए, रूफ पे एक्सट्रूजन पे गए, पिक अ प्लेन और ओके, लेवल वन ओके किया मैंने। फिर यहाँ पे मैंने लिया आर्क, यहाँ से यहाँ तक एक आर्क बनाई, यहाँ से यहाँ तक इस तरह से एक आर्क बनाई और कुछ इस तरह से मैंने यहाँ पे इस तरह से आर्क क्रिएट कर दी। फिनिश करोगे तो देखो इसी टाइप का आपका डिज़ाइन यहाँ पे क्रिएट होके आ जाएगा। तो आपके ऊपर है कि आप यहाँ पे किस तरह से स्केच बनाते हो, कैसे आपकी थिंकिंग है और उसके अकॉर्डिंग आप किस तरह से इसमें इम्प्लीमेंट कर रहे हो। सो, इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे यहाँ पे कर्टन सिस्टम की, यानी कि अगर आपको आ, कोई भी ग्लास की वॉल बनानी है या फिर आपको ग्लेजिंग क्रिएट करनी है तो हम उसको किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। सो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। वीडियो से रिलेटेड अगर कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आगे और ऐसे वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए and don't forget to follow me on Instagram and Facebook. तब तक के लिए thank you so much दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a good day.